जी एमडी रेहान साब और डिफ्रेंस साब डिफ्रेंस साब असल में वाट एल्स है ठीक है आप लोग जो कुछ भी कर रहे हैं और आप लोग का दावाई है कि हम लोग हाकाइक सामने लाते हैं साब सकते हैं और रेहान बैए कबूधर किरी मत कर देना इना ना मैंकि आ तो पहले ही कर रहे हैं पहले ही आगा कर रहे है कि आप घिस्टोन में जा रहे है ना आगे जाके आप कबूधर किरी करेंगे लेकिन दुनों के जो बात करने का अंदाज है दुनों में बहुत काई फर्क लगता है मेरे ख्याल से वो इसलाम जो आप लोगा टार्गेट है उसमें जो उनकी बड़ी शक्सियत है अब कुद्य गोगेट मुझे तुमाम प्रंस्लेशन की हैं वो गलत हैं और आपकी ट्रंस्लेशन सही तो आप यहां तो सब को लोगा ठग है दो। कि मुझे जुआन करो जुआन करो आपका दावा है कि अपने नभी अपने बीवी या कपरा पहना और आपने वह लफज मिर्तुन का पता नहीं कहां कहां डिक्शनेरी से पता नहीं किस जिक्शनेरी से और सबब भी था दोनों चीज़ें सौब सर बुखारी के अंदर लफज सौब लिखावा है से वाओ बे ठीक है और अदब मुफरित के अंदर मिर्त लिखावा है दोनों चीज़ें लिखी हुई है दो दो अरभी के वर्ड्स बियान किये गए मैं दो डिफरेंट हदीसों के अंदर आप बताएं आप बात मैं यह जो कई मानों में मुश्तरक है तो आप उसका वो माना क्यों ले रहे हैं जिसमें किसी की सब्सक्राइब हो रही है जब मैं कहता हूं कि अपने आलम को गाली देदो कि उन्हों ने खलत मत लिया सुने यार सुने मेरे तिके से आपको तसली से सुने ना हम लो आप कम लिए उसके बात किसमें नहीं तो अपने उल्मा की बात मान ले जब कि आपके उल्मा ने कहा है कि आपका रसुल खुद कह रहा है कि मुझे आईशा के बारे में तकलीफ ना दो आईशा रजी अल्ला के सवापनी बीवियों में से किसी के कपड़े में मुझ पर वही नाजल नहीं होती जब आप अपने स्कॉलर्स की बात नहीं मान रहे हमारी बात नहीं मान रहे डिक्ष्णरी की बात नहीं मान रहे तो भाई मैं आपके बात क्यूं मानूं तो मैं आपको रुख रहा हूं आपके पास कौन से डिगरी है कौन से डिगरी है आपके पास अब मुझे बताएं जब मैंने दिख्शनरिया दिखाई उर्दू की डिख्शनरिया दिखाई अरभी की डिख्शनरिया दिखाई वह आपने दिखाई अब मुझे बताएं जो शाल होती है उसको अरभी कोर्बी में का कहते हैं मुझे बताएं बहुत लुक्षित जाएं निरा मैंने बुखारी को लिई है मैंने बुखारी को लिवी तो मैंने जो देखा था आपका इस्ट्रीम उसने उला भी सुन मिर्त आईशा रजल्ला तबल मुफरत में भाई यह जो आपके सामने अभी हदीश दिखाई है और उस दिन यह हदीश दिखाई थी आप सिलेक्टिव एक चीज़ को लोगे दूसरे को नहीं लोगे तो यह तो सौब को जो है आपके उलमा ने कपड़ा तरजुमा किया है उलमा ने किया आपके आपने भी सवाल किया है न कि आप वो माना क्यों लेते हो जो जो माना किसी ने लिया हमने आप से कहा कि सौब का माना आपके खुद के उलमा जो मुतर तरजुमा करते है उन्होंने कपड़ा लिया है तो आपका पहला एतराज तो यहीं ख़तम हो गया सभबाएख़र देखा ना मैं इसको देख्या से कर लेंगे लेकिन अभी जो हम जिस्यीश को बिखकर आला है हमारे नदर के सामने हमारे पास जो जिस्यीश का रिफिरेन्स है मुष्त एक्वाक्ष्ट कर लोग का बिखिक नौहाख ब्रक्र सुन रहा है मरी बात मैंने क्या मिर्थ का मतलब भी गार्मेंट्स होता है ना सिर्फ यही होता है क्या बेहतरी तो अब आपके एक हदीश के अंदर मिर्थ है तुस्री हदीश के अंदर सौब है तो मैं दोनों को मिला की देखूँगा ना कोई सा मतलब एक कि सारी हदीस के अर्थि लफ्जों के बुराबंड वोई जो कर सेकेगा कि अगर ऑन कहें जाते हैं जुब कर सुने और समझे ठीक है यहां पे बी- यहां पे साया सब एनों ने क्लोज लिखा वहाला कि है रज रगाए शट्रट यहां पे यार सबर रहान यहां पे यहां पे उन्होंने आईशा की शर्ट लिखाव है करेक्ट यहां पे शर्ट लिखा हुआ यहां पर देख रहा हुआ है यहां पे अर्भी का लफ्स मेरत है और अदिय्गुला है यहां पर मिर्त और यहां पर शर्ट है, यहां पर स्कॉल्डन रे शर्ट क्यों लिखा है, क्योंकि उन्हें ने यह हदीश भी पड़ी है, और उन्हें बुखारी भी पड़ी है, और उन्हें यह भी पड़ी है, उन्हें ने देखा, सौब का मतलब होता है कार्में, अब आत मे यह मैंने बोला है उसके आगे भी बोला है रियान साब आप सुनते नहीं हो ना ध्यान से यह बुखारी बुखारी की रिवायत है आपने अर्ग्यूमेंट सुना आडम साबने लास्ट लाइन क्या कई थी अरे चलो भई क्या होगा आप एक बार दोबारा इसको रिपीट कर दो ने क्या मसला है बई आज जुबान के उना कंसे काम जुबान पर तरा लाए ओना काम को खुलो आप यह कर ले रिपीट कर ले इसमें क्या दिक्कट है बोलना ने बीच में जी बिल्कुल ने बोलूँगा जी मैं सुना आपको ओके यहां भी आपके स्कॉलर ने मिर्त को शर्ट के तोर पर ट्रांसलेट किया है बिकोज जो स्कॉलर ट्रासलेट करने वहला है उसको बुखारी भी उसने बढ़ावा चुप चुप उसने बुखारी भी बढ़ावा बुखारी में सौब नवर्ड चुप यार रेहान भाई यह गलत तरीका है न अभी आपको कुछ नहीं बोलना है बुला जी जी भी मत करो थोड़ा सुनो ना यार रियान भाई क्या ऐसा कर रहे हो यार अच्छे आप अच्छे से बात कर रहे हो फिर खराब कर रहे हो डिस्कुशन आदम साब बोलो और फिर लो उनको तो जब आपको चुप रहने के लिए बोला है तो आप जी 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 भी क्यों कर रहे हो? जब आप सुनते नहीं हो आपके लिए तीन बार रिपीट करना पड़ रहा है तो क्या मतलब है? अभी गौड से सुनो, M.D. रियान साभ मैं आपको बता देता हूँ कि Adam साभ ने आपको क्या कहा है? गौड से सुनो Adam साभ ने आपको ये कहा है कि उल्मा ने अदब अलमुफरत की हदीश भी देखी है और उसके बाद उल्माने बुखारी की हदीश भी देखी है उन्होंने वहां मिर्ट का लफ़ भी देखा है और उसके बाद यहां पे सौब का लफ़ भी देखा है इस वज़े से दोनों को लेकर उन्होंने जो माना लिया है वो ये लिया है इदर कि ये शर्ड बनती है उलन श और बुखारी में जिसने ट्रांसेशन किया है उर्दू में उन्होंने कपड़ा लिया है मिला के आप क्या कर रहे हो आप बुखारी को इग्नोर कर रहे हो और सिर्फ अलादवाल मुफरत का वो मिर्त का मतलब जो है जो दूसा माना बन सकता है वो ले रहे हो जब दोनों को मिला के आपको देख आप लोगे तो उधर फिर आईशा के कपड़ी वनेंगे ये उनका आर्ग्यूमेंट था अधिया अधियू विल्कुल आप संजीदगी से मैंने आपकी बाप सुनी जिस अधीस में साहिल बाई वोलन शेट आया आप उसी अधीस का उर्दू रेफरेंस देखाएंगे तरजमा नहीं तो अधिया गिया गया है मैं देख देता हूं आपको दिखा देता हूं कि नहीं है यह देखें यहां पर उर्दू ट्रांसलेशन की कोई नहीं है उन्दर नहीं दीवी यह बात कर लें आप जी रहान साथ जी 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 आप शाहिल भाई जी भाई सुनना टॉट कॉम पर नहीं है उर्दू का ऑप्शन नहीं है दुसी जगा में होगा न भाई जहां मतलब वह दीश दुसी जगा होगी वैल इंशट का बाना उर्दू में थोड़ा प्समा दें तो अगर आपको उर्दू में ही लेना है तो सही बुखारी में तो उर्दू में कपड़े का किया है ना उन्होंने आईशा के कपड़े मैंने आपको पहले न कहा साहिल भाई कि मैंने इस हदीश पर अभी नहीं मतलब नहीं किया देखा नहीं है तो आप एक काम करो आप जाओ बुखारी का हदीश का भी रिफरेंस थोड़ा रिवाइंड करके आप देख लो अलादबल मुफरत का भी रिफरेंस देख लो और उसके बाद प्रॉपर तहकी करके फिर आप रिटन आना ठीक है भाई तो असाइल भाई मैं अभी दो-तीन हदीश में लेकर आएं मिर्टन वाली जो सुनना डॉट कुम वाला भी उसके माना वो नहीं किया जो आप लोग बयान कर रहे हैं हाई जब हमने बता दिया आपको कि दोनों, तीनों जव सारी हदीशे उसको लेके फिर आप अच्छा सा आर्ग्यूमेंट लेके आईए मिर्ट और सौफ दोनों को लेके आप अच्छा आर्ग्यूमेंट लेके आईए क्योंकि अभी मैं बोल दूँगा बुखारी कहती साब बोलो के मैंने उस पर तहकीक नहीं किया है अगर जिद करनी के लिए आए हैं एमडी रहान साब तो कोई मतलब भी नहीं बनता अगर वहां कहीं में आप मसला समझना चाते हैं समझाना चाते हैं तो बुखारी को भी लो मुस्लिम में भी मिल जाएगा आपको पूरा इखटा जो ये तीन-चार हदीसे हमने बताई थी वो चेक करो और उसके बाद फिराब यह जो तुम्हारे पीचे बड़ा बंदा है कोना यारा आप इसके बड़े बाई हो भॉल मुझे बड़ा बंदा तुम्हारे पीचे बोल रहा हूं भाई बोल तेरा नाम किया है जो पता है कि तुम्हाना नाम क्या है? प्यारे बाट पूछना बत्तमीजी है क्या? साहिल बोल रहा हूं साहिल अच्छा, ठीक मुझे पता हो कबूतर के आंडे की तरह की चीज नबूवत को कैसे थाबत कर सकती है? मैं इस पे अभी जब मैं इस पे बात करूँगा तो इस पे बात कर लूँगा अभी मिर्थ पे बात हो रही थी ना? वो हो गई है वो आपने रिसर्च करनी है आपने मुझे बताना है कि यार कितने बार बोलने कराते हो यार आप लोग आपका करके आए जिंसे अभी आप बात कर रहे थे उएक अच्छे आपके आलिम्यदीन है, समझेगा नहीं है, एक सगिन, व हुज स्थूडेट है, या अल्म-य-दीन है, उसने कहा है मैं स्थूडेंट हूं, तुम कह रहे है आलिम्यदीन है जुट बोलते हो, हाँ, वह बोल है मैं आली में दीन हूं लेकिन तालिब इल्म भी हूं आली में दीन है और बुखारी की हदीस में जो सौ वड आया है उसका उनको माना नहीं मालूम है वाँ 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 अब बुखारी की अदीस का पता नहीं है इन लोग इन आगे बाद गरनी है आलमे दीन है चलो मुझे बता फिर ये मुड़ो के दिर्मयान जो उसके आलमे दीन कबुलाना कबूतर के आंडे से कैसे थाबत होता है अच्छा सुनो आप से अच्छे से बात करेंगे लिकिन जो आलमे दीन साब है आप उनको लाइए वो टॉपिक जो है उस पर आप रिसर्च करके आएंगे अभी जो टॉपिक चल रहा है चुके आप आलमे दीन है आपको इसके बारे में पता होना चाहिए आप इस पर बात करिएगा दूसरा आप कुछ नहीं बोलेंगे अच्छे से बात करेंगे फालतू बात करेंगे बिल्कुल आपसे अभी अच्छे से बात करेंगे लेकिन अपने वाले बात कर रहा हूं है अपने भिहाब पर दुनिया में किते सारे अली में क्या होगा उंसे या वो रहान भाई यह अरे आली में दिन है वो लेकिन मैं अभी इस समय अपनी जिम्मेदारी पर बात कर रहा हूं तो इस वाली टॉपिक पर बात कर रहा हूं जो मिर्त वाला उस दिन आपने अलद्मुफूरिद किताब दिखाई तो उसकी जो उर्दू ट्रांशलेशन है वो आपने क्यों नहीं दिखाई वो सुनना वाले के पास नहीं है तो कहीं तो होगी किताब मेरे पास में है पीडियाफ शेयर करो पीडियाफ शेयर करो कर रहा हूं अब बंदा साहिल जोन होने जा रहा है अच्छा तुम मुझे यह बताओ तुम आलमेदीन और सो काल्ड मुझे बताओ यह कभूतर के अंडे की तरह के मोके से मुझे बताओ यह कभूतर के अंडे से नभूत कैसे साबद होती है आप लोग इसी मसले मुझा तुम्हें बैक्स्टेज किया है तुम्हारा ता दोस्ता पीडियाफ लेने गए आपकी रिसर्च नहीं उस पर तैकीक नहीं है तो जब वो पीडियाफ लेगे आएगा तब उससे बात करेंगे मुझे आज की टॉपिक पर बात करनी है भी यह जो कभूतर के आंडे की तरह का मोका मुहम्मद की कमर पर निकलावा था इससे नभूत कैसे जाह पर होती है यह ने कहा ना कि हमारा भी जब वो आजाएगा तब आजाना गेट लॉस्ट जब वो तुम्हारा दोस्पीडियाफ लेगा तब आना यॉर आउट आगल के बच्चे बेवकूफ चाहिए मुहम्मद शाहनवाज अपना माइक और कैमरे को परमिशन दें ताके आपको एड़ किय अब जो बंदा आलिम नहीं है खुद वो दिफा करने आया है यार कितनी मतलब यार हद यार हसी की बात है कि आलिम साफ धेर हो गए उनकी रिसर्च नहीं है जो आलिम के नीचे वाला है अब वो दिफा करेगा यार हाद यार यार साहिल हाद यार यार यह तो खुली घुस्ता की आलिम साफ की इनिहाओ यह दुखारा चाहारा था यह गोर से देखिए साल सब इससे कैसे थाबित होता है कि मौहमत अश्वार एक नभी घ्रच आप ने सैल सब कभी देखा वह लोगों के उपर एक मोका लगा होता है मुंपे यहां किसी भी जगह पे कमर पे अजीत सा गंदा सा मोका बोस्कार्ब रुटर रहा हुए वह बोल रहा हो ना जी जी बिल्कुल बिल्कुल यह देखें, मैं आपको दिखाता हूं कि यह देखें, मैं आपको दिखाता हूं, अगर आप इसको देखते हैं, एफ सेल साथ देखे मैं बड़ा सीधा साथा बंदा हूँ आपको पता है सिंपल सवाल होते है मेरे जड़ा सवाल होती ही यह और आप देखे कि अगर किसी बंदे के जिसम पे इस किसम का मौका निकला हो यह मोका नजर आ रहा है सर आपको हाँ ठीक है इस मोके को देखके नबूवत कैसे थाबद होती है मुझे कोई समझाने की कोशिश करेगा दुनिया को कोई भी मुसल्मान यह तो छाला लग रहा भाई नहीं मोका सा होता है न सर काला सा जो बंदे के उपर आ जाता है मसा मसा हाँ वो उस से इस से किसे थाबद होता है कि कोई भी बंदा नभी है मुमिन अजरात ही बताएंगे भी क्योंकि सर मैं तो बड़ा सीधे साथा बंदा हूँ आप बता है ज्यादा बाते मैं करता नहीं हूँ छोड़ी बाते करता हूँ है लेकिन मुझे ये सील समझ नहीं आई आई आज तक कि ये चीज अगर कमर पे आपको नजर आए तो इस से आप कैसे थाबद कर सकते हैं कि ये नभी है मिस्टर लिस्टर भाई क्या आप मुसल्मान है चलेगी हैं तो देखें सेल सब एक और इमिज मनाया है सेल सब इस इमिज का मुझे बता सकते हैं इसके इमिज के पीछे किया है वट इस इस मोल शुड़ाइक टिट आफ नो इस देशी लफ दॉट इट प्रूब्वेड इट प्रूव्ज़ दॉट इट प्रूज़ दॉट आई इस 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 का जूम यह और यह चीज यह जो मोका मोटे वाला मोका होता है सब्साइब यह चैज़ बत है है और कि दुट एक पाकिस्टान की एक्रस है उसके मह उपर के ब्रोच प्रोच थे लैम फो लगषिशा होना चैना तेरे तेरे गालोब आ पै जो जो इस मिरा दिल है वही मेरा दिल है यह वो वाला होना चाहिए प्यारा सा वाला यह न वहाला है पफ़त अच्छा पाकिस्तान में लड़की बड़ी फेमस हो रही है इस बात का मैं भी आपको दिखातू है है ये बड़ी फेमस हो ही त्रमो की इस मोके की वहहसे और मैं हूँ कि यार इसको देख के कौन यही किस को यार मैं कुछ नी बोलूँ यह नितकि किसल सब यह मोका आ हाँ हाँ यह मोका देख रहे III की आध हरे है फेम profile ओव हुआ मैं के तो यार कटवा दो यार इसको कमसकम अच्छी लगोगी अच्छा बाला तुम्हारा फेस है इस मोके की बाला तुम्हारा फेस मजीद खराब हो गया यार लेकिन एनि यार यह जो सील है यह मोके से सील कैसे बनती है मुझे कोई यह समझाने कोशी करे आज तो यह भी लेडी प्रॉफिट का दावा कर सकती है फिर अलहम्दलिल्ला आपका कलर भी अलग है अलहम्दलिल्ला अगर लेंस नहीं पहनी हुए तो आँख भी अलग है और मोका भी है जैसे कि आप कह रहे हो मोका तो मौके पर मौका मार सकती है यह नबुवत का दावा कर ले अगर आप यह देखें इस अदीश को पर आप सब्सक्राइब के पीछे कड़ा हुआ और मैंने महरे नबिवत देखी और वो कबूतर के इंडे के इतनी थी यह इतना बड़ा मोका था मोहमद साब की कमड़ पर इतना बड़ा कबूतर कंड़ा कबूतर कंड़ा जैसे चपर खट की घंडी चपर घट की घंडी या कबूतर कंड़ा चपर घट की घंडी या कबूतर कंड़ा साहिल साब ये इस से नबूवत के से जाइब होती है ये मैं बड़ा हिरान हूँ इस चीज़ के उपर आज तो कोई मुमिश असराद जो है किसी के पास तो सवालों के जवाबी नहीं है वाई सब्सक्राइब है जिनके पास तेहकीक है जी साब पीडियाप खोले से अलो हें हेली हो हेले हो तो बोलना प्सद्र निकाए रहे है कुछ माइक में मसला रह गाए इनका या फिर कनेक्षिण में इस लोगँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब इतनी अजीब बाद है साहिल साहब, बना जा भी नहीं रहा, बैठा हुआ है, मैं कहरो ब्लॉग होने लगा है, मैं गिंती गिन रहा हूँ, यार लीव स्टूडियो कर दे, नहीं वह बैठा हुआ है, यार कितना यार वैसे हिरान होता हुआ है, अच्छा जी, कबूतर का अंड साथ, बलॉक होना है या बोलना इस दीफ़ा, नहीं बोलना, शमस मिर्दा साहब, मिस्टर समश मिर्दा, शमस मिर्दा, ओके, समश मिर्दा, मुसमान है अब, जी, जी जी, बीजर, ये कबूतर के आंडे के मोके से, नबूत कर से थाबत होती है, आप उन निशानी हैं आखरी पैगमबर की निजानी है याणि कि यह वहला मोका जो कि योगे डेट स्किन सी ओबर जाती है ये निशानी है याणि कि ये मोका निशानी है नबुवत की यानि के दुनिया में हर वो बंदा जिसके पास मौका है वो नबुवत ये मौका इस टाइब का मौका अगर किसी के पास है तो वो नबुवत नभी है जी मिर्जा नहीं मिर्जा नहीं मिराज बोलिए जी सर जिसके पास ये वली EU किसम की चीज होगी किसे लाइफ चैट में लिखा है EU वो नभी हो जाएगा उनका पीसे ऐसा था आपने के आप कैसे जानते है तो लिखा हो है ना कबूतर के आंडे जितना अरे वो तो भी सही है भाई वो कबूतर के आंडे उतना नहीं है वो जो फोटू दिखा रहे है कबूतर का अंडा बना होता है इसमें भी चोटा है कबूतर का अंडा बना होता है वाई जी बही बोलिये क्या बोलू आपने बोलना है सर वो सिंबल है नभी का अरे यह सट फसू लोग यही तो पूछ रहा हूं अगर किसी की जिल्द के उपर भी इतना मोका सा लिगा होगा तो क्या वो नभी हो जाएगा अरे भाई बोलो साहिल साहिल पर टाइम वेस जिहादी को निकाल तो फिर कौन सा रह साहिल अरे साहिल भाई कुछ बोलोगे यार एक काम करो आप वो रहान भाई के आईडी से आजाओ या यह रहान भी आया हुए रहान भाई तुमारा साथी तो कुछ बोल नहीं रहा है अरे मैं वही हूँ कोई माई की शुआ रहा है आपको किते देरे पहले प्राइविट चैट में मैंने पीडियाफ लिंक बेजा हुआ है पेज नमबर बेजा हुआ हुआ है यह कौन सा लिंक क्या वाइरस विरस विरस वान टी आर वी टाइब का लिंक नहीं खोलने लगा सॉरी यह कौई वाइज़ा आप खोलें और शेर स्क्रीन करें शेर करते चलो ठीक है मैं कोई नहीं मैं खोलने क्या हुआ है